नमस्कार गाइस, welcome welcome. आप देख रहे हैं टेक्निकल एनालिसिस कोर्स है टेलीग्राम चैनल से live on the streaming. Adani शेयरों में हो रही है भारी भरकम गिरावट। शेयर का नाम है Adani trans, सेकंड शेयर का नाम है Adani Power, थर्ड शेयर का नाम है तकरीबन अदानी ATGL और adani green और adani wilmar. यदि आप इन कंपनियों के शेयर धारक हैं तो वीडियो में बने रहिए। Adanigroup का कोई भी शेयर आपने खरीदारी करी है तो बने रहिए। एल्गोरिदम की मदद से हम आपको बताएंगे कि AWL share का अब क्या हाल होगा। 700 रुपए पे हमारे पास सेलिंग का सिग्नल आया था, बेचना का सिग्नल था, 13 अक्टूबर को बेचना था और वो शेयर 722 रुपए से वापस से क्रैक हो गया, पूरी तरीके से गिर गया है। तो गाइस ये विश्लेषण देखने के लिए सबसे पहला काम देखिए हमारा, हमें टेक्निकल एनालिसिस कोर्स है टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना बिल्कुल भी मत भूलना, क्योंकि यहां पर दी जाती है शिक्षा और लेना चाहते हैं, लॉस से बचना चाहते हो रियलिटी में, तो वीडियो में बने रहो। और टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। Thank you. क्या करें अदानी विल्मर में? तो सबसे पहला यह सवाल कि अदानी के सारे शेयरों का हम विश्लेषण करेंगे, इनके अलावा जो शेयर भी हैं जिनके नाम नहीं लिया, Adaniports और अदानी एंटरप्राइजेस, इनमें भी क्या करें, और इसके अंदर अदानी टोटल गैस, इसका भी अंदर क्या करें, हम आपको पूरा बताएंगे। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं नुकसान वाले शेयरों में। तो सबसे पहले शेयर का नाम है Adani transmission. Adani transmission में हमारे पास सेलिंग का सिग्नल ऑलरेडी जनरेट हो चुका है 3771 से। 29 सितंबर को हमारे पास सेलिंग का सिग्नल आ चुका था, बेचना था 101% और वो आज तक गिर रहा है। स्टिल आज वो 3% से ज्यादा गिरावट दिखा चुका है 22 नवंबर के दिन तकरीबन। और ये शेयर कितना गिरेगा इसका एनालिसिस पहले कर लेते हैं। रिक्वेस्ट करता हूं कि यदि आज आपके पास अदानी ट्रांसमिशन कोई सा भी शेयर है इनमें से, तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलना, क्योंकि ये लाइव एल्गोरिदम है, ठीक है, और चालू मार्केट से आपके लिए प्रेडिक्शन कर रहे हैं। ऑलरेडी 50% क्रैश हो चुका है अदानी ट्रांसमिशन। अब और गिरावट के संकेत है, तो अगला जो टारगेट है स्क्रीन पर मैं आपको बताता हूं 2673 का। और क्या इससे ज्यादा गिरावट दिखा सकता है क्या? ये थोड़ा बोलना मुश्किल है कि इससे ज्यादा भी गिरावट दिखा सकता, अब ज्यादा गिरावट नहीं आ पाएगी, मुश्किल है, क्योंकि यहां पर एक सपोर्टिंग एरिया देखने को मिला है हमें। इस एरिया में तकरीबन आपके सामने मार्किंग करते हैं तो आपको दिखा सकते हैं। अदानी ट्रांसमिशन में एक ये जो एरिया है तकरीबन 2863 का, और यहां पर 2600 का जो एरिया है तकरीबन सपोर्टिंग जोन निकल के आया, देखिए यहाँ पर, और इस सपोर्ट के करीब करीब यहाँ पर सपोर्ट लेता हुआ नजर आएगा, मतलब 2650 के आसपास ये तकरीबन सपोर्ट ले सकता है ये शेयर। तो यहां पर जाकर जिन लोगों ने 4000 में खरीदारी करी थी, 3700 में खरीदारी करी है, 3600 में खरीदारी करी है, 3200 में खरीदारी करी है, वो लोग जाके यहां पर जाके एवरेजिंग कर सकते हैं, पहली बात, ठीक है। एवरेजिंग करने का सही टाइमिंग क्या है? तो जब तक 2650 रुपए ना आ जाए जब तक खरीदारी बिल्कुल नहीं करना चाहिए। क्या इसके बाद भी गिर सकता है?
यदि 2600 रुपए का लेवल टूटा तो गिरेगा, ये सीधा शेयर गिरेगा 2253 रुपए के लिए गिरेगा। ठीक है, नोट डाउन करके लिख के रख लीजिएगा स्पेशली। अगला शेयर का नाम है Adani Power. आपका चहेता, आप लोगों ने बहुत पैसा कमाया होगा। I hope करता हूं कि हमारे पास तो बैंक का सिग्नल था, मात्र खरीदारी का सिग्नल था 108 रुपए से खरीदारी का सिग्नल था और वो शेयर कंटिन्यूसली बना रहता है और 384 रुपए तक जाता है और हमें शेयर में प्रॉफिट होता है धमाकेदार। इसके देख सकते हैं प्रॉफिट का रिजल्ट 320% का प्रॉफिट आता है हमें स्क्रीन पर एल्गोरिदम के अकॉर्डिंग। और यहाँ पर 320% के प्रॉफिट के बाद हमने एग्जिट ऑलरेडी ले चुके हैं हम लोग तो, मगर अब सेलिंग थोड़ी गहराने लगी है इस शेयर में। आज भी 1.5% की गिरावट है इस शेयर में, तकरीबन 384 रुपए कंटिन्यूसली सेलिंग का सिग्नल बने हुए हैं। और अब जो सेलिंग का सिग्नल की जो डेट है वो 28 सितंबर से है, वहां से क्रैश होते जा रहा है, 375 रुपए से 100% क्रैश ही हो रहा है। इसको बायर बाय नहीं कर रहा है, आपको दिखाई दे रहा होगा दो बार इसने 375 रुपए का प्राइस टेस्ट किया है और ये प्राइस टेस्ट करने के बाद ये पूरी तरीके से गिर रहा है। और अब ये शेयर कितना गिरेगा, तो अभी तक इसके शेयर के जो टारगेट है बॉटम ऑफ the area में तकरीबन देखने को मिल सकते हैं 300 रुपए तक गिरावट आ सकती है और तकरीबन 280 रुपए तक गिरावट देखने को मिल सकती है। इसी क्षेत्र में कहीं ना कहीं इसके अंदर बाइंग का सपोर्ट देखने को मिलता है। देखिए लास्ट टाइम जहां पर ये बाइंग देखने को मिली थी 270 रुपए से लेकर 230 रुपए के आसपास के एरिया एवरेज में एरिया में आपको बाइंग जोन देखने को मिल सकता है। इसके बाद यदि इसके बाद गिरावट होती है तो ये गिरावट और ज्यादा बढ़ सकती है। रिक्वेस्ट करता हूं किसी प्रकार की अभी एवरेजिंग ना करो जब तक कि ये शेयर 280 रुपए के आसपास ना आ जाए, 300 रुपए के आसपास ना आ जाए। और वो भी एवरेजिंग करने का सही तरीका बता देता हूं आपको, SIP model launch करना होगा। SIP का मतलब होता है जैसे मंथली आप SIP डालते हैं, म्यूचुअल फंड्स डालते हैं, उसी प्रकार से आपको वीकली टू वीकली स्टॉक्स में परचेस करनी होगी, वो वीकली टू वीकली एंड में परचेस करना होगा ताकि आपको एवरेजिंग सही हो जाए। आपके एक ही दिन में सारी एवरेजिंग जो करते हैं, गलती नंबर 1 कि एवरेजिंग के नाम पर आप क्या करते हैं कि एक ही दिन में सारी बाइंग कर लेते हैं और अगले दिन फिर चुपचाप बैठ जाते हैं। मगर आपको ऐसा नहीं करना चाहिए, SIP में डालना चाहिए ताकि आपको जो नुकसान है वो नुकसान में बढ़ोतरी ना हो। ठीक है, आगे बात करते हैं तो अगला शेयर का नाम है हमारा Adani transmission. Adani transmission के बाद adani green पर आ जाते हैं। Adani green पर हमने तकरीबन देख सकते हैं स्क्रीन पर अकॉर्डिंग टू एल्गोरिदम बहुत अच्छा प्रॉफिट बन के आया और ये शेयर था तकरीबन 700 रुपए। तो यहां पर adani green के शेयर में हमारे पास 980 रुपीज के प्राइस पर सिग्नल जनरेट हुआ था कि खरीदना था और वहां से एक सिग्नल की वैल्यू हमारा प्रॉफिट बनाकर देकर जाती है। तकरीबन हमें 217% का तकरीबन प्रॉफिट मिलता है, तकरीबन 2930 के तकरीबन टारगेट अचीव होते हैं यहाँ पर।
और 3000 तकरीबन टारगेट अचीव होते हैं। हमने एग्जिट लिया, इसके बाद से एक बिकवाली देखने को मिल रही है। यहाँ पे बिकवाली के जो सिग्नल है adani green में तकरीबन 2543 से कंटिन्यूसली बने हुए हैं और सेलिंग के सिग्नल ही बन रहे हैं। बाइंग बहुत छोटी छोटी हो रही है और अभी भी तकरीबन 1% की गिरावट है और ऊपरी स्तर पर कंटिन्यूसली सिर्फ सेलिंग ही देखने को मिल रही है। इस रेंज में आप यदि नोटिस करेंगे तो आपको इस रेंज में सेलिंग ही देखने को मिल रही है। अब और 3-4 दिनों से लास्ट 3 डेज 4 डेज से सेलिंग देखने को मिल रही है adani green के शेयर में। तो ये adani green है, 17 नवंबर गिरावट हो रही है। टारगेट क्या है? तो टारगेट इसके निचले स्तरों के टारगेट है तकरीबन पहला टारगेट होगा आपका 1935 का, नोट कर लीजिएगा, रिक्वेस्ट करता हूं सभी लोगों से। और 1800 का और 1700 के तकरीबन के टारगेट देखने को मिल रहे हैं और इसी क्षेत्र में कहीं ना कहीं आपको बाइंग देखने को मिल सकती है। इस एरिया में सपोर्टिंग बाइंग देखने को मिल रही है। 1700 के आसपास जब मिलेगा तो ही एवरेजिंग करनी है, नहीं तो नहीं करनी है, रिक्वेस्ट करता हूं सभी लोगों से मैं। अगला शेयर का नाम है अदानी विल्मर। जब से आईपीओ की लिस्टिंग हुई है 250 रुपए से कंटिन्यूसली हाई ब्रेकिंग करता हुआ चल रहा है। 200 रुपए की चीज 900 रुपए हो जाती है और प्रॉफिट मेकिंग मशीन बन जाती है, मल्टी बैगर बन जाती है। और यहां से आपको तकरीबन रिटर्न मिला है 280% का रिटर्न रेशियो मिला था और हमने एग्जिट कर दिया था। इसके बाद तकरीबन 900 रुपए के प्राइस पर 900 रुपए के प्राइस को दो बार टच कर जाने के बाद स्टॉक क्रैश हो रहा है। यहाँ पर आप लोगों को देखना होगा कि 836 का तकरीबन 842 रुपीज का हाई लगा था तकरीबन लास्ट यहाँ पर, और इसके बाद से कंटिन्यूसली सिर्फ सेलिंग ही देखने को मिल रही है ऊपरी स्तरों पर, मतलब 900 के प्राइस पर, 800 के प्राइस पर, 725 के प्राइस पर कोई बाय नहीं करने को तैयार हो रहा है। सीधी सी बात है, जब बायर बाय करने को तैयार नहीं है तो आप क्यों कर रहे हो, सीधी सी बात है। और वो सेलिंग कंटिन्यूसली सेलिंग कर रहा, मतलब जिन लोगों ने खरीदारी करके रखी थी वो सिर्फ बिकवाली कर रहे हैं, वो कंटिन्यूसली सेलिंग बनी है। अब कितना गिरेगा अदानी विल्मर का शेयर, इसके बारे में बात करते हैं तो टारगेट सीधा है 600 का और 560 रुपीज के टारगेट के लिए तकरीबन गिरावट दिखा सकती है। मुझे लगता है कि यहाँ पर थोड़ी गिरावट थोड़ी बड़ी भी हो सकती है। तो तकरीबन अदानी विल्मर के शेयर में मुझे इस 500 के आसपास तकरीबन 100-125 रुपए की गिरावट अभी और देखने को मिल सकती है। Adani ports continuously buying signal बने हुए डेली चार्ट पर, बट अलर्ट हो जाने की जरूरत है। आपके पास अदानी पोर्ट है तो कंटिन्यूसली बनी रही है। 835 के रुपीज के स्टॉप लॉस के साथ बनी रही है। अदानी एंटरप्राइजेस हमारे पास बाइंग का सिग्नल है कंटिन्यूसली तकरीबन 1 नवंबर से, और 3400 रुपए के प्राइस से बाइंग सिग्नल जनरेट हुआ था और हम खरीदारी करनी थी, 4000 रुपये हो चुका है। स्टिल होल्ड करने की सलाह होगी, बेचने की सलाह नहीं होगी बिल्कुल भी। और यदि आप स्टॉप लॉस ट्रेल करना चाहते हैं और आप अपनी रिस्क और रिवॉर्ड रेशियो को मेंटेन रखना चाहते हैं तो स्टॉप लॉस ट्रेलिंग जरूर कीजिएगा। जैसे ही ये हाई ब्रेक करेगा 4100 का तकरीबन, तो यहाँ पर आपको 4400 रुपये तक के टारगेट देखने को मिल सकते हैं।
अगला शेयर है अडानी टोटल गैस। देखिए इसमें अलर्ट होने की जरूरत है, तकरीबन यहाँ पर बिकवाली देखने को मिल रही है और अडानी टोटल गैस में इस रेंज में कोई बाइंग नहीं कर रहा है। अडानी टोटल गैस रेंज तकरीबन 3800 रुपये की रेंज, इस रेंज में कोई बाइंग नहीं चल रही है, तकरीबन सेलिंग ही देखने को मिली थी। लास्ट टाइमिंग भी सेलिंग देखने को मिली थी। सिग्नल नंबर 1 आ चुका है, बोल रहा है बेचना चाहिए, तकरीबन इस प्राइस से आपको एग्जिट ले लेना चाहिए एक बार, या फिर अलर्ट हो जाना चाहिए। यदि इसके नीचे गया तो आपको बेचना चाहिए। 3661 के प्राइस से यदि आपने खरीदारी करी हो तो रिक्वेस्ट करता हूँ बेच देना। कहाँ तक गिरेगा ये शेयर? तो 3400 रुपये से लेकर 3200 रुपये तक की रेंज को गिरने को तैयार है, तकरीबन इस रेंज में ही गिर सकता है। और यदि बड़ी वाली गिरावट होती है तो आपको इस शेयर को रेंज में 3100 रुपये की रेंज के आसपास भी देखने को मिल सकता है ये शेयर। हालांकि इतना बड़ी गिरावट होना थोड़ा मुश्किल है, बट तकरीबन 3300 रुपीज़ तक के टारगेट के लिए गिरावट दिखा सकता है। फिर भी आप अलर्ट रहिएगा, रिक्वेस्ट करता हूँ। गिरावट से पहले का वीडियो है अदानी टोटल गैस में, रिक्वेस्ट करता हूँ कि यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कीजिएगा। यदि आपके फ्रेंड सर्कल में भी किसी के पास अडानी ग्रुप के शेयर हैं तो वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा, क्योंकि मैं कोई रिसर्च एडवाइजरी सेंटर नहीं हूँ, मैं कोई यूट्यूब चैनल वाला नहीं हूँ, मैं एल्गोरिथम वाला हूँ गाइस, मैं एक प्रोफेशनल ट्रेडर हूँ और आपको नॉलेज देने के लिए मैंने वीडियो बनाया है। सेकेंडरी, यदि आपके पास अडानी ग्रुप के शेयर्स हैं, रिक्वेस्ट करता हूँ कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट जरूर करना। और यदि किसी और शेयर पर आपको हमारी हेल्प की जरूरत है तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हो और प्रोफेशनल ट्रेडर कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हो। प्रोफेशनल ट्रेडर कोर्स आप में आपको पूरा एल्गोरिथम मिलेगा फॉर अ लाइफ टाइम के लिए मोबाइल और लैपटॉप पर। साथ में आपको मिलेगा हमारा प्रोफेशनल ट्रेडिंग कोर्स 7 डेज के classes, how to select the right stocks, entry point, exit point, target and stop loss, and how to trade options trading, international market and jackpot and penny stocks. तो ये सब चीज़ें आपको सिखाएंगे। सीखना चाहते हैं तो join the Telegram channel. Thank you so much.